Hello everyone to welcome to my channel. तो गाइस आज हम कंप्यूटर के बारे में पूरी डिटेल पढ़ेंगे, कंप्यूटर कोर्स बेसिक्स जो है, ठीक है। पहले तो मैं थ्योरिकल के साथ आपको प्रैक्टिकल ही मैक्सिमम कराऊंगा, पहले डिजिटली आपको दिखाऊंगा फोटो में, उसके बाद उसी को प्रैक्टिकल वे में कहाँ से पहले स्विच ऑन करना है, क्या प्लग कहाँ कनेक्ट होना चाहिए, ए टू जेड। और ये शॉर्ट वीडियो चौदह मिनट का है, इसमें आपको पूरा डिटेल में कवर कर दूंगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला। और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कर देना गाइज, आपकी सपोर्ट की बहुत बहुत ज़रूरत है। और ये वीडियो आई होप मेरे उम्मीद से बहुत ज़्यादा अच्छी होने वाली है। आप स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कंप्यूटर को चलाना और ऑन करना सीखते हैं, उसके बाद डिटेल में जाएंगे। ये हमारा सीपीयू है, ठीक है, और सीपीयू में एक ऊपर बटन होगा, ठीक है। सीपीयू मतलब होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ठीक है। वो बटन है, वो ऑन ऑफ बटन है, इसको पावर बटन भी कहते हैं, जिससे पावर देखते के साथ ही देखो ऑन करा और जैसे ही ऑन करते उसे दबाने के बाद आपका मॉनिटर में डिटेल आने लग जाती है, ठीक है। हमारा ऑन हो रहा है, डिस्प्ले में ये सब चीज़ें आती है, आपका डायरेक्ट भी ओपन हो सकता है और ऐसे भी कुछ डिटेल आती है, ठीक है। तो आप समझ जाना कि हमारे कंप्यूटर ऑन हो गया, डिस्प्ले पे आ गया है, ठीक है। मॉनिटर पे टेक्स्ट आने लग जाते हैं, इससे पता चल जाता है हमारा मॉनिटर ऑन हो रहा है। उसके बाद थोड़ी देर बाद ये विंडो का साइन खुलता है और आपका डिस्प्ले कुछ इस तरह दिखता है। ये पूरे स्क्रीन को डिस्प्ले बोला जाता है और ये इसके ऊपर जो चीज़ है ना उसको डेस्कटॉप बोला जाता है। और विंडो का साइन ये आपके बीच में, ठीक है। आप बोलोगे ये डेस्कटॉप होता क्या है, उसके बारे में हम पढ़ते हैं, ठीक है। सबसे पहले जितने भी ये चीज़ आपको दिख रहे हैं ना, इसको हम आइकन बोलते हैं। जो हमारे फ़ोन में होते हैं, जिस ऐप को खोलना होता है उसमें जाते हैं ना, सेम वही चीज़ है, जो आप ओपन करना चाहते हैं वही चीज़ है, लेकिन इसको आइकन, आइकन मतलब एक साइन दे दिया गया है, app, app in the sense, ठीक है। तो ये हो गया। उस आइकन के बीच में आपको नाम भी दे रखा हो, कि जैसे फ़ोन में होता है, जैसे इंस्टाग्राम हो, फेसबुक हो, तो उसका नाम लिखा होता है प्रॉपर। इसमें भी आइकन के साथ उसका नाम भी होता है, एम एस वर्ड है, क्या है क्या नहीं है, रिसाइकल बिन है, कंप्यूटर है, ठीक है। तो आप जब भी खोलोगे ना तो ये कुछ चीज़ें आपको दिखेगी, नहीं दिखेगी तो कंप्यूटर तो ज़रूर दिखेगा जो ऊपर वाला है, और ये रिसाइकल बिन सर्कल में होता है, ठीक है। कोई दिक्कत इतने तक। अब आगे चलते हैं। अब चलते हैं हम नीचे वाले पट्टी पे। ये नीचे वाले पट्टी को हम टास्क बार बोलते हैं। टास्क मतलब जहां हम टास्क करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे भी कुछ आइकन होते हैं, वो आइकन अलग थे, ये अलग आइकन है, ठीक है। इस टास्क बार में हमें दिखता है सबसे पहले ये जो विंडो का साइन है, इसको विंडो का साइन बोलते हैं, ठीक है। सेम इधर एक बोला जाता है ट्रे, इसको टूल ट्रे कहा जाता है, क्योंकि इधर भी वाईफाई, आपका स्पीकर हो गया, और ये डेट टाइम लिखा होता है, ठीक है। अगर नहीं पता होगा उसके ऊपर आप जाओगे ना तो उसका नाम लिखा आ जाता है, ठीक है। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। ये हमारा स्टार्ट बटन हो गया, विंडो है ना, इस विंडो पे हम टच करते हैं तो यहाँ पे हमारा स्टार्ट बटन आ जाता है, ठीक है। जैसे स्टार्ट लिखा हुआ है तो सबसे पहले क्या करेंगे, इसको हम देखेंगे, जाएँगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, स्टार्ट बटन पे गए। अगर हमें विंडो को ऑफ करना है, ऑन तो सिखा चुके हैं। अब देखो यहाँ शट डाउन लिखा हुआ है, स्टार्ट पे जाने पे यहाँ शट डाउन लिखा हुआ है नीचे कॉर्नर में, उसको आप क्लिक करोगे तो ये विंडो ऑफ हो जाएगा, ठीक है, जैसा कि इस वीडियो में हम बताएँगे, ठीक है। यहाँ पे गए, शट डाउन कर दिया, ठीक है। शट डाउन का मतलब क्या होता है, काम बंद, काम बंद। अब आपको दिख रहा होगा विंडो हमारी बंद होने लगी, ठीक है, ऑलमोस्ट बंद ही हो गई है। दोस्तों ये गलती कभी मत करना, सीपीयू में जो ये जो लाइट होती है डायरेक्ट उसको बंद करने की बहुत लोगों की आदत होती है। इससे क्या होता है, जो आप काम कर रहे होगे ना कंप्यूटर में, वो सारा गायब हो जाएगा और वो आपको कभी मिल ही नहीं पाएगा, ठीक है। और इससे सिस्टम काफ़ी इफेक्ट होता है और डायरेक्ट स्विच भी ऑफ नहीं करा जाता है। इसको अभी मैंने जो सिस्टमेटिक तरीका बताया है कि स्टार्ट में जाके शट डाउन करना, उसी तरीके से करना है। I hope अभी तक सब समझ में आ रहा होगा। ये होगा विंडो का साइन। विंडो कब कब आए थे ये आपको डिटेल मैंने दे दिया। आप पॉज करके इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। हर साल का अलग अलग विंडो है। बस विंडो क्या है, अलग अलग आपको विंडो अभी शो हो रहा होगा। मैंने फोटो ले रखी है, window XP, window start, top H, ठीक है, विंडो एक्सपी। जैसे कि मैं एग्जांपल में बता दूं, हर विंडो एक अलग तरीके से दिखता है। जैसे विंडो सेवन बहुत ज़्यादा लोग इसी पे काम करते हैं। विंडो एट यानी जब हम उसे ओपन करते हैं ना कंप्यूटर को, तब ऐसा दिखता है। विंडो टेन कुछ इस तरीके से दिखता है, ठीक है, विंडो टेन, ठीक है। और विंडो एक्सपी सब तरीके का यहाँ पे मैंने एक एग्जांपल दे दिया कि हर विंडो कैसा दिखता है खुलने के बाद, उसमें फीचर अलग हो जाते हैं। जैसे फ़ोन होता है, जितना महँगा फ़ोन होगा उस हिसाब से उसमें फीचर होते हैं, ठीक है। तो वही बताया गया, ये विंडो का साइन होता है, इसको माइंड में याद रखना, ये विंडो का साइन होता है। कोई भी कंप्यूटर बिना विंडो के चल ही नहीं सकता। ऑन तो कर सकते हैं, लाइट आएगी पर चलेगा नहीं। आसान भाषा में समझाऊं कि जैसे टीवी हमारे पास, उसमें केबल और सेटअप बॉक्स नहीं होगा तो वो चलेगा कैसे, चैनल कैसे आएगा, वही बात है। वैसा ही एक विंडो चाहिए होता है जिससे हमारा कंप्यूटर चलता है। अब अगली चीज़ों पे चलते हैं कि रीस्टार्ट कैसे करें। होता है ना फ़ोन में रीबूट कर देते, रीस्टार्ट की कंप्यूटर बंद होकर अपने आप ऑन हो जाए। कभी कंप्यूटर में तकनीकी प्रॉब्लम आती है, हैंग या फिर वो चीज़ें प्रॉब्लम होती है, तो सेम उसी विंडो पे जाना है, स्टार्ट पे जाना है, शट डाउन पे नहीं जाना। उसके बगल में एक एरो दिख रहा है, उस पर टच करना। वहाँ देखो स्विच ऑफ का भी है, लॉग ऑफ का भी है, लॉक का, रीस्टार्ट का ऑप्शन है वहाँ पे। स्लिप, आप जब इसे स्लिप करना चाहते हो, बंद करना चाहते हो कुछ देर के लिए, वो भी रीस्टार्ट पे आप क्लिक करेंगे। अभी रीस्टार्ट की बात हो रही तो ये सिस्टम अपने आप बंद होगा। देखो आपको बिंदु दिख रहा है, विंडो सेवन नीचे लिखा हुआ है, यानी ये विंडो सेवन पे है, ठीक है। और फिर यही चीज फिर अपने आप स्टार्टिंग विंडो दिखा रहा है, यानी कुछ देरों के बाद अपने आप ऑन होगा ये सिस्टम। इसका मतलब ये नहीं होगा कि ऑफ करो फिर ऑन करो, देखो अपने आप विंडो स्टार्ट हो गया। गाइस चलते हैं, इसमें ना एक कंप्यूटर का ऑप्शन होता है, यहाँ पे आइकन हर कंप्यूटर में होगा। उससे किसी भी आइकन को खोलने के लिए हमें डबल टैप करना पड़ता है। ये कर्सर है, डबल टैप करा तो एक पेज खुलता है, ठीक है, पेज खुलता है। इसे कंप्यूटर इंस्ट्रक्शन बोला जाता है, ठीक है।
या फिर कंप्यूटर फोल्डर भी इसे कहा जाता है, जो बेसिक नॉलेज है। अब आइए इसके इंस्ट्रक्शन में बताता हूँ। ये जो खुला हुआ है इसमें एक नीले कलर की ये पट्टी दिख रही है आपको, ठीक है। इसमें ना लास्ट में ये तीन आपको बार दिख रहे हैं, यानी तीन ये जो सिंबल दिख रहे हैं, इन तीन सिंबल का मतलब क्या है वो मैं अभी एक्सप्लेन करता हूँ। सबसे पहले डैश है। ये डैश का मतलब होता है कि इसमें लिखा हुआ है ना मिनिमाइज, किसी चीज़ पे ले जाओगे उसका नाम, इसको, इसको मिनिमाइज करते के साथ ही ये हमारा फोल्डर टास्क बार जो नीचे है ना हमारा, उसको टास्क बार मैंने गलत बताया था ना इस पट्टी को, क्योंकि जो ऐसी पट्टी दिखे टास्क बार कहलाती है, ठीक है। ये फोल्डर को टच करेंगे ना तो ये फोल्डर फिर से खुल जाएगी। तो इसका मतलब यही है कि कोई भी हम काम कर रहे हैं और ये फोल्डर हम काटना नहीं चाहते, काटने के बाद फिर ऑन करना पड़ेगा, आधा काम कर रखा है तो इसे मिनिमाइज कर देंगे, यानी ये भी फोल्डर खुला रहे और एक और काम करे तो दूसरा खोल सकते हैं, ठीक है। अब दूसरा होता है मैक्सिमाइज, इसका मैं बता रहा हूँ। मैक्सिमाइज का मतलब इसे दबाते के साथ ये पूरे स्क्रीन पे आ जाता है। अब समझ में आए दूसरे का क्या काम है। दोबारा उसी पर टच करेंगे तो मिनिमम और मैक्सिमम, दोबारा वो जो बीच वाला है ना बॉक्स, उस पर टच करेंगे, वापिस वो उसी साइज में रिस्टोर डाउन बोला जाता है इसको, ठीक है। ये मिनिमाइज है पहला वाला, दूसरा मैक्सिमाइज। मैक्सिमाइज मतलब छोटे से बड़ा कर देता है, कोई दिक्कत, और फिर उसी शेप में ले आता है। दोबारा उसे टच करेंगे, सेम उसी शेप में आ गया। अब पता चल गया पहले वाले का काम है कि नीचे डाउन करना, दूसरे वाले का मिनिमाइज मैक्सिमाइज करना, और तीसरे वाले का काम आपको पता है ही, इसका होता है कि कट करते के साथ ही ये सारा काम डिलीट हो गया। अब ये काटते के साथ ही देखो नीचे ना कोई फोल्डर नहीं है, नीचे टास्क बार पे दिखा दूँ कोई फोल्डर ही नहीं है जिसे ऑन कर सके, क्योंकि हमने कट कर दिया है, पूरा काम ही खत्म कर दिया है, ठीक है। तो हमें उसे स्टार्ट करने के लिए हमें दोबारा ऊपर जाना पड़ेगा, ठीक है, और वहाँ से डबल टैप से उसे वहाँ पे कंप्यूटर पे जाना पड़ेगा, कर्सर से डबल टैप से उसे ओपन करना पड़ेगा। I hope अभी तक सारी चीज़ें समझ में आ रही आ रही तो प्लीज़ शेयर एंड सब्सक्राइब करते रहिएगा, और, और ब, ब, बोलोगे तो उसके बारे में मैं डिटेल में बताऊंगा, ठीक है। मैं आगे चलते हैं। अब अब उसके नीचे हमारा एक बॉक्स दिख रहा है, कंप्यूटर लिखा हुआ, ठीक है। उसके बगल में दो एरो दिए गए हैं, इससे वहाँ पे जाते के साथ ही नाम आ जाएगा बैक एंड फॉरवर्ड। ये दो बटन का काम होता है, बैक और फॉरवर्ड। किसी पेज में जाते हैं ना तो आगे और पीछे जाने के काम आते हैं। अभी हाइड दिखा रहा वो, नहीं तो ब्लू दिखाता। और फिर जो अगला बॉक्स है उसे कंप्यूटर बोलते हैं, ठीक है, उसको सिस्टमेटिक बार बोला जाता है, ठीक है, इसका नाम होता है हर एक चीज़ का, ठीक है। उसके जो नेक्स्ट बॉक्स है उसमें सर्चिंग लिखा हुआ है। सर्चिंग इन the sense कि कोई फाइल हमें मिल नहीं रही, बहुत सारी फाइल होगी, हम ढूंढे कैसे, तो इसमें सर्च कर सकते हैं। इसके बारे में डिटेल में बाद में बात करेंगे, ठीक है गाइस, आगे चलते हैं। ठीक उसके नीचे एक बार है जो पट्टी है ब्लू कलर की थोड़ी, उसे बोलते हैं tool bar. Tool bar in the sense कि जो हम यहाँ काम करेंगे ना, जिस टूल का यूज़ करके हम काम करेंगे उस सब का नाम यहाँ लिखा होता है।
आसान भाषा में बताऊँ तो इस बार टूल का मतलब क्या होता है कि कोई सामान का टूल का यूज़ करके हम उसका काम करें, तो यहाँ जो भी काम होगा इसीलिए इसको टूल बार बताया। ठीक उसके नीचे एक पट्टी होती है विंडो के नीचे, इसको पेन पेन बोलते हैं, ठीक है, डिटेल पेन। डिटेल पेन का मतलब ये लिखा होता है कितने मेमोरी का है, कितने जीबी का है, वर्क ग्रुप है, किस नाम से बना हुआ है, इंटेल है, core T M set twenty six. आगे चलते guys, operating system. Operating system क्या होता है? ऑपरेटिंग सिस्टम का मतलब जिस सिस्टम पे आप काम कर रहे हो वो कौन से विंडो से बना हुआ है और क्या है उसके बारे में जानना। दूसरी बात कि सीपीयू में रैम कितनी है, जैसे हमारे फ़ोन में भी रैम रोम होती है, वही चीज़ है स्टोरेज के लिए, ठीक है। तो वो सीपीयू में होता है, मॉनिटर में नहीं होता इसमें, ठीक है। तो अब चलते हैं, क्या होता है, हम कंप्यूटर को पहले ओपन करते हैं, कंप्यूटर पे जाते हैं, राइट क्लिक करते हैं। माउस में दो होते हैं, एक लेफ्ट और एक राइट क्लिक। राइट क्लिक करते ही सबसे नीचे जाना, प्रॉपर्टी, किसी के बारे में जानना है तो उसकी प्रॉपर्टी में जाते हैं, ठीक है। प्रॉपर्टी से हमें पता चलता है ये कितने जीबी रैम है, ये सिक्स जीबी रैम है, दो जीबी रैम है, चार जीबी है, कौन से प्रोसेस पे काम करता है। बगल में आपको विंडो का साइन भी दिख रखा, आसूस आपको दिख रहा होगा कि उसका जो भी चीज़ यूज़ इसमें हुआ होगा, सारी डिटेल आ गई है, किससे बना है, कौन से विंडो पे काम करता है, कैसे करता है, ठीक है। इससे हमें आइडिया पता। तो ये है ऑपरेटिंग सिस्टम, यानी ऑपरेटिंग सिस्टम एक विंडो पे काम करता है और वो विंडो कौन सी है या कितने जीबी रैम है, वो सब इसमें डिटेल लिखी गई है। यहाँ जाके किसी भी कंप्यूटर में आप चेक कर सकते हो, चाहे लैपटॉप हो या कंप्यूटर में, ऐसे आप चेक कर सकते हो, ठीक है। ये होगा तरीका। अगर ऐसी वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ शेयर एंड सब्सक्राइब करते रहिएगा गाइस, और नीचे मुझे ज़रूर बताइएगा कि ऐसी वीडियो और चाहिए तो, ठीक है, और सपोर्ट आपका बहुत चाहिए तो करते रहिएगा गाइस, ठीक है। तो ये आपका सिक्स जी बी रैम दिख रहा है, आपको दिख ही रहा है, मैंने पहले भी बता दिया। तो ये यहाँ से आप चेक कर सकते हो मेरे अंदर क्या क्या सिस्टम के अंदर प्रॉपर्टी है, ठीक है। कंप्यूटर पे जाना है, राइट क्लिक करना है और वहाँ पे जाके सबसे नीचे प्रॉपर्टी का ऑप्शन पे जाना है, ठीक है। डिटेल का ऑप्शन होगा, डिटेल पे जा सकते हो आप। I hope ये इंस्ट्रक्शन आपको बहुत अच्छी लगी हो। इस विंडो को बंद करने के लिए हम राइट साइड ऊपर टाइटल बार में जो टाइटल बार था उसे क्रॉस पे क्लिक करेंगे। अब आते हैं हम रियल प्रैक्टिकल में, ठीक है। रियल प्रैक्टिकल में आपको करके दिखाते हैं। गाइस ये मैंने कोशिश करी है कुछ अच्छी वीडियो बनाने की, पहले डिजिटली बता दिया, अब प्रैक्टिकली फुल्ली। देखो ये एक वायर जा रही होती है कंप्यूटर से, ठीक है, स्विच लगी पड़ी है, हमने ऑन कर दिया, बंद है, ऑन कर दिया, टक ऑन कर दिया। नीचे आते हैं, अभी भी सिस्टम ओपन नहीं हुआ, अब जाते हैं नीचे। ये होता है हमारा गाइस सी आई सी यू, ठीक है, मतलब ये नीचे वाला सी पी यू होता है। और अब बोलोगे ये चीज़ तो हमने देखी नहीं, ये पता है क्यों होता है? जब हमारा लाइट कट जाता है ना, और लाइट कटने के बाद हमारा सिस्टम ऑफ हो जाता है, लेकिन ये हमारा बैटरी का काम करता है, ठीक है, ये जो हमारा काम है, ठीक है। यूपीएस नाम है, सॉरी यूपीएस नाम था उसका, ठीक है, जो सबसे पहले ऑन करा था, ठीक है। उसके बाद सीपीयू था, सीपीयू को ऑन करा, सीपीयू को बटन दबाए, उसके बाद हमारे पास विंडो सामने आपका दिख रहा है, ठीक है।
विंडो आपका सामने दिख रहा है। तो वो यूपीएस का यूज़ इसीलिए करा जाता है ना गाइस, वो स्टोर करता है पहले से एनर्जी, तो लाइट भी कट जाता है तो आधे घंटे हम कम, कोई काम कर रहे हो तो उससे कर सकते हैं, जैसे पावर बैंक आजकल के ज़माने में जस्ट वो पहले था, ठीक है। अब विंडो ओपन हो चुकी है आपकी, ठीक है। ये प्रैक्टिकली मैं दिखा रहा हूँ आपको, और कोई भी इंस्ट्रक्शन आए उसे कट कर देना है, ठीक है। आपके सामने दिख रहा है सेम, वो मैंने एक डिजिटल वे में बताया था, अब प्रैक्टिकली फुल्ली ये आपके आइकन्स हो गए। और ये जो स्क्रीन होती है ना उसको डेस्कटॉप बोला जाता है। डेस्कटॉप यानी देखो टेबल है, टेबल के ऊपर जो चीज़ रख, टेबल को क्या कहते हैं, मेज, ठीक है, मेज बोलते हैं ना, डे, डेस्क, डेस्क बोलते हैं स्कूल में, डेस्क के ऊपर चीज़ें रखे को क्या बोलते हैं, डेस्क के टॉप, वही तो कंप्यूटर के ऊपर चीज़ें जो रखी रहती है उसको क्या बोलते हैं, डेस्कटॉप। तो ये डेस्कटॉप पे होता है, ये सब चीज़ें आइकन, ये जो जो भी चीज़ें सॉफ्टवेयर है वो डेस्कटॉप के ऊपर रखी पड़ी है। कुछ चीज़ें अंदर भी रख सकते हैं हम, लेकिन जो ऊपर रखती है, जैसे हमारे स्कूल में है डेस्क होता है, डेस्क के ऊपर रखी चीज़ों को क्या बोलते हैं, डेस्कटॉप। अब आते हैं हम अपने माउस पे, ये हमारा माउस है, ठीक है, लाइट जल रही है, ऑन है। इसमें तीन बटन है, जो सबसे आगे बटन होता है उसको लेफ्ट कहते हैं, और राइट क्लिक उस सबसे लास्ट वाले को कहते हैं, और बीच में एक होता है, ये देखो पहले तो हम घुमा के दिखा देते हैं, ये कर्सर है, ठीक है, ये कर्सर है, जैसे जैसे हम घुमाएंगे ना इसको, हम माउस को, वैसे वैसे वो मूव करेगा, ठीक है। तो इससे आइडिया, और कभी-कभी ये काम नहीं करते सही तरीके से, तो नीचे ना कोई आप ना बुक रख देते हो या फिर कोई एक कपड़ा रख देते हो, जिससे ये फ्रिक्शन बना रहता है और वो जल्दी जल्दी, और ये होता है स्क्रॉलिंग आगे पीछे करने के लिए, ठीक है। जैसे कोई पेज खोल लिया, आगे जाना है आगे जा सकते हैं, पीछे जाना है पीछे जा, या फिर कोई चीज़ हम देख रहे हैं आगे पीछे करके, कोई स्क्रॉल करते नहीं है, जैसे इंस्टाग्राम पे रील देखते हैं लोग, या बहुत सारी चीज़ें होती है जो चीज़ें देखने के लिए होती है, ठीक है। यहाँ पे हमारा सिस्टम हो गया, ठीक है। I hope आपको वीडियो बहुत अच्छी लग रही होगी, मैं प्रैक्टिकली भी कोशिश बहुत करी है, तो इस चीज़ का प्लीज़ मेरे को शेयर करके सब्सक्राइब बढ़वा के हेल्प कर सकते हैं मेरी, एज your wish, जैसे आप करना चाहें। ये हमारा राइट क्लिक होता है, डबल टैप इससे करते हैं तो हमारा कोई भी सिस्टम ओपन हो जाता है, कोई भी ऐप और कोई भी आइकन जो है ना वो ओपन कर सकते हैं, ठीक है। उसके लास्ट में जो होता है, पहले डबल लेफ्ट क्लिक होता है, उसके बाद स्क्रॉलिंग वाला होता है वो जो गोल गोल घुमा रहे थे, उसके बाद क्या होता है राइट क्लिक, वो राइट क्लिक से हम प्रॉपर्टी देखते हैं, ठीक है। या कुछ भी चीज़ खोले या आपने को देखने के लिए मिल जाएगा। Thank you so much guys, and love you and bye bye. Subscribe.